योग, आयुर्वेद और नेचुरोपैथी के बारे में जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए MAHADEV YOGI चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे paschimottanasana. जानते हैं paschimottanasana के कुछ लाभों के बारे में, कुछ हानियों के बारे में। paschimottanasana करने से हठयोग प्रदीपिका के अनुसार कुंडलिनी जागरण में काफ़ी फायदा पहुंचता है, कुंडलिनी जागृत हो जाती है। हाई ब्लड प्रेशर में इस आसन से काफ़ी लाभ पहुंचता है। मोटापा कम होता है, पेट की बढ़ी हुई चर्बी कम हो जाती है। constipation में भी काफ़ी फायदा पहुंचाता है। पाचन शक्ति बढ़ जाती है। उसी प्रकार स्किन डिजीज में भी इसका काफ़ी लाभ है। स्पाइन फ्लेक्सिबल बन जाती है, युवावस्था प्राप्त हो जाती है। वीर्य से संबंध संबंधित समस्याओं में भी लाभ पहुंचाता है। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में लाभ पहुंचाता है। हमारे कमर के आसपास की चर्बी घट जाती है। स्पाइन फ्लेक्सिबल होके रक्त संचार सुचारू रूप से होने लगता है। तो कई सारे प्रकार के ये फायदे हैं paschimottanasana करने से। लेकिन क्या है इसकी सीमाएं, किस अवस्था में नहीं करना चाहिए paschimottanasana? जिनको अस्थमा हो, दमा हो, श्वास से संबंधित समस्या हो, ऐसे व्यक्तियों को यह आसन नहीं करना चाहिए। जिन व्यक्तियों को स्लिप डिस्क हो, स्पाइन में प्रॉब्लम हो, सर्वाइकल हो, ऐसे व्यक्तियों को भी paschimottanasana नहीं करना चाहिए। बैक की प्रॉब्लम हो, लोअर बैक में दर्द हो, शाइटिका हो, ऐसे अवस्था में भी ये आसन नहीं करना चाहिए। उसी प्रकार अगर लूज मोशन लगे हो, पेट में दर्द हो, ऐसे अवस्था में भी इस आसन को नहीं करना चाहिए। इसके अलावा स्वस्थ इंसान इस आसन को करके दीर्घायु को प्राप्त होता है। तो आइए देखते हैं paschimottanasana.
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।